श्री भक्तमाल में श्री लाल आचार्य जी। मालाधारी मृतक बह्यो, सरिता में आयो। दा कृत्य ज्यो बंधु न्योती, सब कुटुंब बुलायो। नाम सकोच ही विप्र तब ही हरिपुर जन आए। जीवंत दिखे सबनी जात काहू नहीं पाई। लाल अचारज लच्छधा पर चूर भई महिमा जगती। अचरज जमात की कथा सुनत हरि होई रति। श्री राम अनुज आचार्य जी के दामाद श्री लाल आचार्य जी की कथा सुनते ही भगवान जी में विशेष प्रीति होती है। एक बार कोई तुलसी कंठी धारण किए हुए मृत शरीर नदी में बहता हुआ आया। श्री लालाचार्य जी ने उसे निकाल करके उसका अपने भाई के समान दाह संस्कार किया। तेरहवें दिन भोजन के लिए ब्राह्मणों को तथा कुटुंबियों को निमंत्रण देकर बुलाया। अज्ञात शव का भंडारा जान करके ब्राह्मण लोग नाक भौं सिकोड़ने लगे और भोजन करने कोई नहीं आया। तब वैकुंठ धाम से भगवान जी के पार्षद आए, जिन्हें भोजन करते हुए तो सभी लोगों ने देखा, परंतु जाते समय वे आकाश मार्ग से चले गए। किसी को मिले नहीं, उन्हें कोई नहीं देख पाया। इस चमत्कार से लाल आचार्य जी की महिमा संसार में लाखों गुना बढ़ गई। संत श्री लाल आचार्य जी महाराज का संक्षिप्त परिचय इस प्रकार है। परम वैष्णव संत श्री लाल आचार्य जी महाराज आचार्य राम अनुज जी के जमाता थे। वैष्णव वेश के प्रति उनकी अनन्य निष्ठा थी। वे वैष्णव वेशधारी प्रत्येक संत को अपना भाई मानते थे और उसका उसी प्रकार आदर सत्कार करते थे। श्री लाल आचार्य जी महाराज के इस दिव्य भाव को उनकी सहधर्मिणी तो जानती थी, परंतु साधारण लोग भला इसे क्या समझे कि केवल तुलसी माला धारण करने मात्र से ही वैष्णव ब्रह्मा जी द्वारा भी पूज्य हो जाता है। फिर मनुष्य की तो बात ही क्या है। एक दिन श्री लाल आचार्य जी महाराज की पत्नी जल भरने के लिए नदी तट पर गई हुई थी। उनके साथ उनकी कुछ सहेलियां भी थी जो श्री लाल आचार्य जी की वैष्णव निष्ठा के कारण उनका मजाक उड़ाया करती थी।
जिस समय वे लोग जल भर रही थी, उसी समय किसी वैष्णव संत का शव बहता हुआ उधर आया। उसके शीर पर वैष्णव चिन्ह अंकित थे और वह कंठी माला धारण किए हुए था। सहेलियों ने व्यंग्य करते हुए श्री लालाचार्य जी महाराज की पत्नी से कहा, इन्हें देख करके ठीक से पहचान लो, तुम्हारे जेठ हैं या देवर। ये कहकर खिलखिलाती हुई चल दी। श्री लाल आचार्य जी महाराज की पत्नी ने घर आकर के श्री लाल आचार्य जी से ये बात बताई। सुनकर के श्री लाल आचार्य जी करुण क्रंदन करने लगे। उनके मन में ठीक वैसे ही करुण क्रंदन उत्पन्न हुए, जैसे अपने अग्रज या अनुज के शरीर शांत होने पर होते हैं। अंत में ये सोच करके अपने मन को शांत किया कि मेरे ये भाई भगवत भक्त थे, वैष्णव संत थे, अतः इन्हें भगवत धाम की प्राप्ति हुई है। तत्पश्चात उनका शव प्राप्त कर अंतिम क्रिया करने के उद्देश्य से वे नदी के किनारे आए और विधि विधान पूर्वक उनकी क्रिया की। श्री प्रियादास जी महाराज इस घटना का अपनी एक कवित में इस प्रकार वर्णन करते हैं। आचार्य को जामात बात ताकि सुनो नीके, पाए उपदेश संत बंधु कर मानिए। कीजिए कोटि गुनी प्रीति, एपे ना बनती रीति, ताते इति करो याते घटती न आनिए। मालाधारी साधु तन सरिता में बह्यो आयो, ले आयो घर फेरी के विबान शब जानिए। गावत बजावत ले नीर तीर दाखियो, हियो दुख पायो सुख पायो समाधानिए। त्रयोदशा के दिन श्री लालाचार्य जी ने उन वैष्णव संत के निमित्त ब्राह्मण भोजन का आयोजन किया और उसके हेतु स्थानीय ब्राह्मणों को आमंत्रण दिया, परंतु कोई भी ब्राह्मण उनके यहाँ भोजन करने नहीं आया। उन ब्राह्मणों ने आपस में तय किया कि यह लालचार्य पता नहीं किस जाति का शव उठा लाया और उसके त्रयोदशा में हम लोगों को खिला करके भ्रष्ट करना चाहता है, अतः इसके यहाँ किसी भी ब्राह्मण को नहीं जाना चाहिए तथा जो ब्राह्मण परिचय के आए उन्हें भी सब बातें बता करके रोक देना चाहिए।
भक्तमाल के टीकाकार श्री प्रिया दास जी इस घटना का इन शब्दों में वर्णन करते हैं। कियो महच्छो ज्ञाति विपरण को न्योतो दियो, लियो ने आए नहीं, कियो शंका दुखदाई। भय इक ठोरे माया कीने सब बोरे, कछु कहें बात औरों मरी देव वही आइए, याते नहीं खात बाकी जानत न जाति पाती, बड़ो उत्पात घर ले आइए जाई दाइए। मग अवलोकी उत्परियो सुनी शोक हिये, जिए आई पूछे गुरु कैसे के निभाहिए। ब्राह्मणों की इस दुर्भिसंधि का ज्ञान जब लाल आचार्य जी को हुआ तो वे बहुत ही दुखी और चिंतित हुए। उन्होंने ये सब बातें आचार्य श्री राम अनुज से निवेदन की। आचार्य श्री ने कहा कि तुम्हें इस विषय में किसी प्रकार की चिंता नहीं करनी चाहिए। वे ब्राह्मण अज्ञानी हैं और उन्हें वैष्णव प्रसाद के महात्म्य का ज्ञान हो ही नहीं है। ये कहकर के उन्होंने दिव्य वैष्णव पार्षदों का आवाहन किया। वैष्णव प्रसाद की महिमा जानने वाले वे दिव्य पार्षद ब्राह्मण वेश में उपस्थित होकर के श्री लाल आचार्य जी के घर की ओर उन्मुख हुए। उन्हें देख करके वहाँ के स्थानीय ब्राह्मणों ने उन्हें रोकना चाहा, परंतु उनके दिव्य तेज से अभिभूत होकर के खड़े के खड़े रह गए और आपस में विचार किया कि अभी जब ये लोग भोजन करके बाहर आएँगे तो हम लोग इनकी हँसी उड़ाएँगे कि कहो किसके श्राद्ध के ब्राह्मण भोजन में आप गए थे, क्या उसके कुल गोत्र का भी आप सबको ज्ञान है? श्री प्रियादास जी महाराज इस प्रसंग को अपनी कविता में इस प्रकार लिखते हैं। चले श्री आचार्य पे बारिज बदन देखी करी, करी सस्तांग बात कही सो जनाइए, जाओ निसंक वे प्रसाद को ना जाने, रंक जाने जे प्रभाव आवे बेगी सुखदाइए। देखे नभ भूमि द्वार एहे निराधार जन बैकुंठ निवासी पाती ढींग ही के आइए, इन्हें अब जान देवो जनी कछु कहो, अहो गहो करो हासी जब घर जाए खाइए। इधर ब्राह्मण लोग ऐसा सोच रहे थे, उधर ब्राह्मण वेशधारी दिव्य पार्षदों ने श्री लाल आचार्य जी के आँगन में जाकर वैष्णव प्रसाद पाया और पुनः आकाश मार्ग से वैकुंठ धाम के लिए प्रस्थान करके। ब्राह्मणों ने उन्हें जब आकाश मार्ग से जाते देखा तो उनकी आँखें खुली खुल गई। उन्हें अपनी भूल का बहुत पछतावा हुआ। वे लोग आकर के श्री लाल आचार्य जी महाराज के चरणों में गिर पड़े और क्षमा मांगते हुए रोने लगे। संत श्री लाल आचार्य जी महाराज तो परम वैष्णव थे, उन्हें उन लोगों पर किंचित रोष था ही नहीं। ये बोले, आप सब ब्राह्मण हैं, इस प्रकार कहकर के मुझे लज्जित मत करें। आप सबकी कृपा से मुझे आज दिव्य वैष्णव पार्षदों के दर्शन हुए, अतः मैं तो स्वयं आपका कृतज्ञ हूँ। ब्राह्मणों को अब श्री लाल आचार्य जी के साधुत्व और सिद्धि तत्व में रंच मात्र भी संदेह नहीं रह गया। उन सबने श्री लाल आचार्य जी का शिष्यत्व ग्रहण किया और वैष्णव दीक्षा प्राप्त की। श्री प्रियादास जी महाराज श्री लाल आचार्य जी की इस वैष्णव निष्ठा का इस प्रकार से कविता में वर्णन करते हैं। आए देखी पार्षद गयो गिरी भूमि सत, हद करी कृपा यह जानी निज जन को। पायो ले प्रसाद स्वाद कही आह्लाद भयो, नियो लियो मोद जानियो साचो संतपन को। विदा हुए पधारे नभ मग में सिधारे, विप्र देखत बिचारे, द्वार व्यथा भई मन को, गयो अभिमान आनी मंदर मगन भई ने दृग लाज बीनी बीनी लेत कन को। पाई लपटाई अंग धुरी में लुटाए कहे करो मन भायो, और दीन बहु बाख्यो है। कही भक्त राज तुम कृपा में समाज पायो, गायो जो पुराणन में रूप नैन चाख्यो है। छाड़ो उपहास अब करो निज दास हमें, पूजे हिये आस मन अति अभिलाख्यो है। किए प्रशंस मानो हंस ये परम को ऐसी जस लाख भांति घर कर राख्यो है।